सब्सक्राइब नो डाउट हम यह पढ़ते आया हैं बुक्स के अंदर की इंडन एकॉनमी के अंदर हम थ्री सपड़ते हैं प्राइमरी सेकंडरी टर्शेरी बड़ हम एकॉनमी को कुछ और भी टैपे सेक्टर में डिवाइड कर सकते हैं जिन पर हम करेंगे डिसकेशन आज बन बाइब बन त करके इंडन इककॉनमी के अंदर को कईकंडारी के अंदर के और सकते हैं इसको हम ट्रीट्रीज़ इस पर दिसक्रशन करें गार्ट क्या अगर हम देखते हैं कि हम यह देखते हैं कि कुछ लोग जो इसक्व पालन करते हैं इसका है कि वह सभी लोग प्राइमरी संटर में इंगेज्ड हैं वो सभी लोग प्राइमरी के काम करते हैं जोगे कोशंऔर करते हैं कि वह प१ honum करें कि is a इंदिया में काम-करते हैं अगर यहां पर कोई भी कोई भी फॉर्मलेटीज नहीं होती है यह बिलकुल अनफर्मल है जहां पर बहुत ज्यादा डॉक्मेंटेशन नहीं होता है इसे सेक्टर को हम बोलते हैं अनौर्गिनाइज सेक्टर और इंडिया में सेक्टर को फिर से टूपार्स में डिवाइड करोगे पॉब्लिक और प्राइविट अगर आप इसी गौर्ण्मेंट जॉब में एप्प्ल प्राइमरी सेक्टर की अगर हम बात करते हैं प्राइमरी सेक्टर की तो कि अदर आता है अगर अगराई कॉंचर में गेज़ें और आप काम करते हैं पिश्रीज में इसका मतलब यह है कि हम प्राथमिक छेत्र में काम कर रहे हैं अगर आप सेकंडरी में काम कर रहे हो इसका मतलब यह है कि आप ही ना कहीं कि इंडूस्ट्रियल सेटर में काम कर रहे हो आप रही नहीं फैक्τοरीज में काम कर रहे हो और जो फैक्τοरी होती है वह तीन टैप में डिवाइड हो सकती है क्या है अगर आप करें किने कूप करें किया सेटर में काम कर रहे हो हुए अगर है आप के साक्टर है जहा भी हम सब को or तर्शयरी का मतलब हो जाएग heart कर रहे हो कि अगर आप Rex sektor में कांक कर रहे हो सबीज़िये हैं धेश के अंदर कि परसंट यह लेश है जो अंड़ोग है जो इंडिया के स्केंड़ी सेक्टर में में इंगें और कितने वांगें इंगेज है Grade कि अ कि वह कितना पर्सेंट एसा contribution पॉपूपुलेशन का जो इंडियन एक्रिकल्चर या फिर प्राइमरी सेक्टर में पूपुलेशन की तो अगर अगर आपर आईडिया लगा हैं तो देश का 44 पॉपॉपूपूपूपूपूपूपूपूपूपूपूपूपूपूपू primary sector में काम करती है primary sector में engaged है लेकिन इससे हमारे GDP में सबसे कम contribution होता है primary sector का Indian economy के अंदर बहुती कम contribution है इसके बाद फिर अगर हम बात करें GDP का किपना contribution है तो बटा यह 14% है Indian economy के अंदर 14% Indian economy के अंदर 14% का contribution हमें GDP का नहां से होता है पिर अगर हम बात करें कि बही बताईए सबसे ज़्यादा contribution की sector से Indian economy को होता है सबसे ज़्यादा जो contribution Indian economy को होता है वो होता है service sector से अगर हम देखें service sector के अंदर तो बटाएं यहां पर हमको 54% का contribution होता है और जबकि Indian population का 31% इस sector में engaged है इंडियन population का 31% इस sector में engaged है और यहां से हमको 54% का contribution होता है तो हम यह कहा सकते हैं कि Indian population के अंदर 25% का contribution यहां से होता है और जबकि 29% का contribution हमको यहां से होता है यहां पर कहां जा सकता है कि Indian economy के अंदर हम यहां बोल पाएंगे कि Indian economy के अंदर देश के अंदर 44% population इसमें काम करती है लेकिं इसमें GDP के अंदर योगदान 17% का ही है इसमें देश का 25% लो काम करते हैं लेकिं GDP मेंसका contribution 29% का ही है जबकि इसमें 31% population engaged है लेकिन इसमें GDP के अंदर contribution 54% का है सबसे ज़्यादा इंडर economy के अंदर contribution sector जो है वो कौन सा है वो sector होगा बटा tertiary sector सबसे ज़्यादा लोग इसमें engaged होते हैं हाला कि important चीज़ यह है कि अगर हम देखें इन sectors के लावा मत पर दो sectors और होते हैं which is called queenery ज की queenery है ए ए ए फक्रसे क्वाटने इस अब हटनरी कि के सेकेज वननेंगे साटर मतलब क्या है कि जहां पर लोग फोड़े जहां पर लोग इसे लोगों को इसमें डाला गया है जो लोग छोड़े से research में काम करते हैं जो लोग research में काम करते हैं या लोग development purpose में काम कर रहे होते हैं इतने सभी क्या सबते हैं कि जासे कोई S.ी.A होते हैं doctors होते हैं professors होते हैं उनको इस category में डाला गया है बात करें quarternary की इसमें जो भी इंडिया के अंदर decision maker है जो भी इसके अंदर decision maker होते हैं वो तभी लोग इसके अंदर engaged होंगे जो भी इंडिया में decision maker हैं वो सभी लोग इसके अंदर आ जाएंगे इवन हम बात करें decision maker के अंदर अगर आप ए कंपनी के CEO हैं तो आप भी किसमें आएंगे आप भी आजेएंगे तो इंडियन एकॉनमी के अंदर देखा जाए थी होते हैं प्राइमरी सेकेंडरी एंड तरशली अब जो भी लोग प्राइमरी में इंगेज हैं उनको बोल जाता है कि यह जो जॉब कर रहा है यह एक रेड और जॉब है जो भी बाता इसमें काम कर रहा हुता है reck आर जोबिलोग सेकेंडिमें इंगें इंगें इंग सिफकांभ ridge कर। कालर जोब ऑजब interesante है । नोतों अनिए इंगा स्कॉर्णomb क्वाइट नLING का रहे होटें में lost मीद्ट कालें हैं कि इसको हम शारोग से fenomen इस वालविवन this is called gold collar job okay so मुझे ऐसा लगता है मुझे उबीद है कि आपको यह सारी चीज़े समझ में आ गई होंगी आपस ना यादर ना आपको कि प्राइमरी सेक्टर के अंदर देश का 44% पॉपिलेशन है जो कां करती है जबकि इसका जीडीपी में कॉझे लिटीडीजन सेवंटी परसंट है सबसे जयदा जीडीपी में कॉझे सब्सक्राइब इसके अंदर इंगेस टर्वेटा इसफेची के एलिड़ सेवगनेटर में च्रप्रशंट है तो इससे GDP में contribution 29% का होता है जो भी लोग primary में काम करते हैं उसको हमने बोला कि वो लोग red color job कर रहे हैं जो लोग secondary में हैं वो लोग blue color job कर रहे होते हैं तो basically हमने इंडियन इसके टू पार्ट और भी है इसके अलावा हमने देखा और अन अर्गनाइज सेक्टर एक अगारिण टू प्राइविट सेक्टर एंड पॉब्लिक सेक्टर तो यह हैं इंडियन इकानमी के सेक्टर ऐसी ही किसान बैच का नेम है किसान किसान बैच है जो कि group D की preparation करना चाहते हैं तो आप भी इस बैच में जाके खुद को enroll करा सकते हैं और यह बैच को 11 जून सुबह 10.45 पे शुरू किया जा रहा है तो यह नया बैच है जो कि हर्याना में group D की vacancies के लिए नया launch किया जा रहा है तो ऐसी ही information को ऐसी जानकारी को देखने के लिए आप बने रहे एक्जाम पूर हर्याना पूर पर तो thank you very much all the best